महारास्ट के कैजलों में बारिश ने दस्तक दे दी हैं। बारिश के मौसम में लोनावला का जिक्र करे बिना रहना असंभद है। अधिक तर लोग बारिश के मौसम में ही लोनावला घूमने आ दे हैं। जिससे लोनावला शेयर में ट्राफिक जाम के समस्या मानों आँंबात हो चुकी हो। लेकिन अब पूरे क्रामण पुलिस के लोनावला पुलिस इस ट्राफिक से निजात पाने की लिए आक्शन मोड में आ गई है। लोनावला शेर के ओविभागी पुलिस अधिकारी सत्य साइक कार्थिक ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि ओल्ड पोने मुंबई महामार्ग पर सडकों पर अवैट ठेले लगाना और सडकों पर बैनर लगाने पर कारेवाई की जाएगी. सडकों पर ट्राफिक जाम हो ऐसा कोई भी काम करता कोई नजर आएगा तो उस पर कानूनी कारेवाई की जाएगी. इन सब से शहर में होने ट्राफिक से निजात मिलने में आसानी होगी. फिलहाल बारिश का मौसम शुरू हो च्पा है. इसलिए लोनावला खंडाला की हसीन खुबसूर्ती देखने के लिए सैलानियों की भीड होती है. पुने मुंबई महमार पर ट्राफिक ना हो इसलिए ये कदम उठाये जा रहे है. नमस्कार, ओल्ड पुने मुंबई हाइवे पे आजकल बारिश के सीजन के वज़े से ट्राफिक की प्रॉब्लम बढ़ गई है. तो इसको एड्रेस करने के लिए मैं सर्व दुकानदारों को ये सूचना देता हूं कि कृपया करके आपके जो फ्लेक्स बोड्स, बैनर्स और दुकान के सामान है, वो अपने दुकान के अंदर लगाई है और रोड पे मत लगाई है, जिसके वज़े से ट्राफिक एफेक् अगर ये continue होता है, तो फिर हम लोग महाराष्ट्रा पोलिस आक्ट के कलम 102 के अंदर आपके उपर कारवाई करने वाले हैं, इसके साथ साथ मैं सर्व हाथ गाड़ी वालों को ये सूचना देता हूं कि कृपया करके आपके हाथ गाड़ी और सामान रोड के उपर मत लगाई इसके वाज़ से ट्राफिक एफेक्ट हो रही है, अगर आप नहीं सुनते हैं तो फिर IPC सेक्शन 283 के अंदर हम लोग कारवाई करने वाले हैं